वेलकम तो आवर चैनल ग्यापन एकेडमी इस वीडियो में देखेंगे एकसरसाइस 4.3 का कुष्चन नमबर 6 बहुत ही मज़ेदार है ये क्लास 10 का ये टॉपिक है कई बार आपको एक्जाम में देखने को मिलेगा अगर वीडियो को आप स्किप किजेगा तो आप 2 या 3 पड़ा है तो समझ में आएगा टेंशन मत लेजिए इप दा लॉंगर साइड इस 30 मीटर मोर दैन देशाटर साइट फाइंड दा साइट साइट अफिल को रहा है ध्यान से समझेए को आयतकार आयत टाइप का फिल्ड है ठीक है यह जो बोड दिख रहा है ना ये भी आयत ही गया है जिसको डाइगोनल बोलते हैं का बोलते हैं डाइगोनल बोलते हैं कर रहा है पता है डाइगोनल कितना बड़ा है यहां देखिए डाइगोनल यह वाला लाइन कितना अच्छा इसमें आप बताई सबसे छोटा लाइन कौन सा है यह है कि यह वाला लाइन जाहिर सी ब मिलेगा डागोणल मिलेगा तो आपको छोटे वले लाइण पता है नहीं पता है तो पहले छोटे लाइन को का दा तो इसे 60 को ज्यादा करो तो एकस में 60 जोड़ दो तो साच्ट ज्यादा हो जाएगा ठीक है उसके बाद बोलुकि इसका आप लंबाई कितना बड़ा है, तो वही बात. छोटे वाले लाईन से, यहाँ देखो, छोटा वाला लाईन से क्या कर दो? 30 ज़्यादा कर दो. छोटा वाला लाईन में कितना ज़्यादा कर दो? 30. अब कहा रहा है, अब तो ये सब लाईन निकल गया, दुसरा condition में बोलना है ठीक है जब ज्यादा ये हो गया तो इसका original इसका लामबाई चोड़ाई निकले ये कितना बड़ा है तो एक काम करते हैं आपको बताए होंगे बहुत पहले एक वो पाइथागोरस फर्मूला पाइथागोरस फर्मूला कभी फिर से एक्स पर explain करेंगे डारेक्ट समझेगा पाइथागोरस फर्मूला होता है करण square बराबर लंब square पलस अधार square ठीक है इसकी बहुत बड़ी एक कहानी है दूखद कहानी है ठीक है भूजा के छोटी माना कि आयतकार मैदान होगा ना जी field है कि छोटी भूजा की लंबाई कितना हो जाएगा एक्स और उसके बाद से यहाँ इसका लंबाई हो गया एक्स और उसके बाद से इसमें क्या बोला है longer side, बड़ी भूजा की लंबाई कितना हो जाएगा बड़ी भूजा की लंबाई हो जाएगा, x plus 30, diagonal यानि बिकण की लंबाई बिकण की लंबाई, x plus 60, फर्मूला लगा यह, कण इसको बोलते हैं, यह कण है यह लंब है, लंबाई से होता और यह आधार है, तो कण square बराबर का होता है, प्रसन से देखिए यहां पर, प्रसन से, कण, यह बड़ा वला लाइन कैसे मिलता है तो दुनू छोटका को जोड़ीगा, तो कौन से लाइन मिलेगा, बड़ा वला लाइन मिलेगा तो यह दुनू छोटका को, पहले यह देखिए यह वला कहता है कि हमरे बराबर अगर आना है, तो तुमको अकेले-अकेले नहीं आना पड़ेगा दुनू आदमी अपने पावर को दुगुना कर दो, और तब दुनू जुट करके आओ, तो देखिए तो यह इसके अगर बराबर जाना है, कंड के बराबर तो लंब का स्क्वाइर करना पड़ेगा यह भी अपना पावर डबल करेगा अधार भी अपना पावर डबल करेगा अदुनू जुट साथ में जाएगा तब इसके बराबर होगा, कंड कितना है कंड है, X पॉलस साथ, लंब है X पॉलस 30, आई है सिर्फ X A स्क्वाइर है तो स्क्वाइर, A पॉलस B के दोहल स्क्वाइर पर तोड़ दीजिए क्या होता है, A स्क्वाइर प्लस B स्क्वाइर पॉलस 2 A और B हो जाएगा यह भी A पॉलस B के दोहल स्क्वाइर पर हो जाएगा A स्क्वाइर प्लस B स्क्वाइर, देखिए अगर फर्मूला नहीं पता है और उसका ट्रीक चाहते हैं तो कमेंट बक्स में उसको कमेंट केजिएगा बहुत मज़ेदार कहानी के जरी यह आपको हम समझा देंगे ठीक है A स्क्वाइर प्लस B स्क्वाइर प्लस 2 A B और यह हो जाएगा आपका X स्क्वाइर ठीक है X स्क्वाइर प्लस 6 का स्क्वाइर यह 60 का स्क्वाइर 36 हो जाएगा प्लस 120 हो जाएगा is equal to यह हो जाएगा x square प्लस 30 का square 900 होता है अब प्लस 30 दो ना 60x प्लस x square यहां देखिए x square प्लस 36 1206 होगा एग हो x square एग हो कितना हो जाएगा 2x square हो जाएगा अब प्लस हो थोड़ा सा सजा के लिख दो 60x प्लस 900 इस सब को एक तरफ लाए इस सब को जब एक तरफ लाएंगे तो इधर कुछ नहीं बचेगा तो 0 हो जाएगा पहले इसको उतार ले 2x square प्लस 60x प्लस 900 इप प्लस में है सब जाएगा इधर तो माइनस में x square माइनस में 3600 और माइनस में 120x ठीक है अब साल्ब किजिए 2x square में से जब 1x square जाएगा तो कितना हो जाएगा x square प्लस जब 120 में से 60 जाएगा तो माइनस में 60x जब यह कितना हो जाएगा 3600 में से 900 जाएगा तो हो जाएगा माइनस में 2700 इधर अब नहीं जीरो देखे इधर देते हैं चलेगा यहां तक समिकरण बन गया जब यहां तक समिकरण बन गया तो इसको का करना है अब आज सल्व कर देजिए पता चल जाएगा कौन किसका क्या निकला है यहां पर X का मान क्या है बाकी लंबाई चोड़ाई निकल जाएगा तो figure आप इसको बना लिजिएगा थोड़ा हम इधर पहले इसको first into last पर सल्व करने X square minus 60 X minus 27 बराबर 0 इसको तोड़िए X square 60 को तोड़िएगा तो हो जाएगा यहां पर 90 X minus पॉलस में 30 X 90 में से 30 जाएगा 60 और 9, 37 यानि 27 हो जाएगा और यहां पर हो जाएगा 27 बराबर में 0 common लिजिए इस दोनों में से X common होगा एक जीसा है तो यहां बचेगा X minus 90 और यहां minus नी plus में 30 common लिजिएगा तो X minus कितना हो जाएगा 9 यहां पर 90 होगा 30 common लिजिएगा तो यहां पर 90 ही होना चीए ठीक है बराबर में 0 एक बार बाहर वाला लिखे X plus 30 एक बार अंदर वाला लिखे X minus 90 बराबर में 0 एक बार इसको 0 के बराबर किजिए X minus 90 बराबर 0 तो X बराबर minus में जाएगा तो पॉलस में 90 आएगा ठीक है तो पॉलस आप क्या माने है एकस आप यहां देख सकते है छोटी भुजा माने है X तो छोटी भुजा कितना हो जाएगा छोटी भुजा आपका हो जाएगा 90 और बड़ी भुजा कितना हो जाएगा तो बड़ी भुजा हो जाएगा बड़ी भुजा कितना है जी यहां पे बड़ी भुजा X plus 30 तो हो जाएगा 90 plus 30 मिला जो लेके कितना 120 यही हो जाएगा उसका लंबाई हो जाएगा 90 चोड़ाई हो जाएगा 120 तो लीजिए इसका इसकी इंसर्ट और उम्मीद करते हैं कि आपको यह समझ में आया होगा तो फिर मिलेंगे हम लोग अगले next question में जब और 10 ट्रीक के साथ तब तक के लिए जैहन